वेल्कम टू आपर यूट्यूब चैनल सर्वाइवल ओफ देटेस्ट आज हम लोग डिस्कस करेंगे रिमेंग पार्ट आप टेक्निक्स जिसके अंदर सबसे पहले कुछ बैसिक कॉंसेप्ट क्लियर करेंगे और उसके बाद क्यों शन्स डिसकस करेंगे बीच्टिक्स बन बने सब्सक्राइब करेंगे विश्क्ट सब्सक्राइब करेंगे सबसे पहले नेचिरेशिन करेंगे पार्टिकुलर डियने का नाइटीफोर डिदीशेस पे पोड़ 0.15 एंप सुरी 0.5 मिनिट के लिए उसके बाद प्राइमर एनिलिंग होगी 52 डिदीशेस पे कभी वाद इस तरह से भी क्यूशन पूछ लिया जाता कि कितने टेंपरेचर पर प्राइमर की एनिलिंग होती हैं कितने टेंपरेचर पर डी और जो प्राइमर का एक प्राइमर का एक टेंशन होता है टेक डिएनि पोलिमरेज ठार्मस एक बेक्टिरियस लिया गया है जिसके अंदर 3.5 प्राइम एक्टिविटीटिटी यह वो क्या होती है इसले होती है तो यह चीज़ भी कुछ लिए जाते है कि कूछ आफ picky सारे ने की से होते हैं , यह कुछ दल यह रहें म receptor 20 00 और हो इस कि अंदर क्या करते हैं , बैस्ट लौटेश धर यह में पर प्रिस्वत safe सब्सक्राइब करते हैं कि इसके अंदर इंटर करता है इंटर करता है डियने और आर ने करता है और साइबर ग्रीन का मैंने यूज किया जाता है और उसके बाद टेगमेंट फ्रोब भी यूज करते हैं और मोलेकुलर बेकोइंस भी यूज किया जाता है अब्सक्राइब करते हैं और फ्रोटसेंस लाइट करेंगे फ्लूटसेंस प्रोटसेंस के अपोडिक हम लोग देख सकते हैं कि इनकी क्वांटिटी कितनी इंक्रीज हुए तो यह बेसिक कॉंसेप्ट ना पीसी आज का उसके बाद नेस्ट रहते हैं इन वीवो एम्प्रिफि क्या करेंगे सबसे पहले रेस्ट्रेकशन रेठीकशन से कट करेंगे यह अंदर यह को सहल करेंगे लैक्तिव giàug क्या हुए एक self-competent capacity present रहते हैं, competent means किसी another generating material को gain करने की capacity रहते हैं, तो इसके बाद यह क्या होगा, divide होगा और इस तरह से amplification होगा, इसके प्रोपर्टी होते हैं, plasmid की इसमें क्या होता है, over enormous origin होता है, site for restriction endolymplase, endolymplase के लिए कुछ sites present होती है, और कुछ markers भी present रहते हैं, like tetracycline resistance, mpcline resistance इस तरह से markers present रहते हैं, तो जब हम लोग transformation, transformation की अगर उसकी quality को check करेंगे, कि उसके अदर cell के अंदर plasmid पहुंचा है या नहीं, उसकी quality को कैसे check करेंगे, इन सारे marker gene की रहते हैं, okay, उसके बाद multiple cloning sites भी present रहते हैं, फिर इसकी basic steps हैं, जिसके अंदर सबसे पहले, अगर यहां पर cut लगाया, उसको उसके बाद alkaline phosphatase से यहां पर जो phosphate बज़ेगा, पाई प्राइमेंट पर उसको क्या किया जाएगा, ताकि यह वापस से phosphate अपने ही hydroxyl group के साथ अटेज नहीं हो जाए, इसलिए इसको क्या किया जाएगा, इस phosphate group को वापस से रिमो करेंगे, alkaline phosphatase का यूज करते हैं, फिर ligation होगा, dna ligase से, फिर transformation, competent cell के अदर transformation होगा, और फिर उसकी quality चेक की जाएगी, okay, mpc-leal containing medium के अदर रखेंगे, positive और negative selection होगा, एक होगी master play, जिसके अदर positive selection होगा, positive selection इसके लिए होता है कि उस cell के अदर particular price limit पहुंचा रिया नहीं, okay, तो वो recommendant cell है या नहीं, और वो transformed cell है, य negative selection के लिए replica plate होते हैं, और tetracycline containing medium होता है, तो जिस cell के अंदर अगर यह recommendant DNA नहीं पहुंचा है, तो उसमें क्या होगा, वो grow नहीं कर पाईगी, sorry, वो grow कर जाएगी, और another cell grow नहीं कर पाईगी, because उसकी जो side है, restriction side, उस पे क्या present है, tetracycline present, okay, उसकी जो cloning side है, उस पे tetracycline present ह तो यह होता है, in vivo amplification, in vivo amplification के लिए कुछ plasmid का यूज करते हैं, वो plasmid component से हैं, इसके बाद में देख सकते हैं, और उसकी insert capacity कितनी है, कितने long DNA को वो insert करवा सकता है, तो इसके अदर PBR322, इसके बादे हम सब लग जाते है, 10 kb, insertion capacity होती है, इसके अदर, lambda fast, इसके अदर 20 k कोजमिट के अंदर होती है, 40 kb, और फिर होता है, PET, means P1 fast derived artificial chromosome, जिसके अंदर 100 kb तक के DNA की insert capacity होती है, और उसके बाद है, bacterial artificial chromosome, और yeast artificial chromosome, जिसके अदर 1 mb तक की capacity होती है, वो 1 mb तक के DNA को amplify कर सकता है, आपने साथ इंसर्ट करते होती है, तो इसके तर यह क्योशन CSI, पूछा गया है, और कभी कोबार इनकी order पूछ लिया जाता है कि कौन सा प्लाजमिट सबसे ज़्यादा इंसर्ट capacity होती है, तो यह कुछ examples है, अभी हम लोग ब्रीफ में देख रहे हैं सारा कुछ, उसके बाद next है, enzymes involving recommend DNA technology, तो कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौ पूछ प्रसेंजाएं सेंग प्रसेंट विसको अगर स्पेसिपिक लेखे तो DNA होते है और RNA, ब्रीफ में हम देवाद इनकी को कट करेंगे वो RNA DNA को further divide कर सकते है exonuclease endonuclease और exonuclease endonuclease means बीच में से cut करेगा हो कहीं पर और exonuclease उसके side में से cut करेगा okay endonuclease further divide कर सकते है specific और non specific type में specific means particular specific side पर cut करेगा और non specific means वो कहीं पर भी cut कर सकता है okay then RNA के अंदर देख सकते हैं RNA कापी सारे RNA रहते हैं लेकिन कुछ एक्जापक्त रहते हैं RNA क्या है using DNA isolation protocol to remove RNA contaminants जैसा कि कल आमने देखा था RNA का यूज करें थे RNA contaminants रिमूओ करने के लिए और ने एच जो होता है वो सब्सक्राइब करने के लिए यूज करने के लिए यूज कर लगाते हैं लेकिन यह क्या है तो लाओ टिशन भी जब्सक्राइब करने के लिए परिए पर इंपोर्टेंस जैसे के लिए यूज के लिए तो यह कंड़ केमित बार क्लास सब्सक्राइब करता हैं यह अगेशन चाहिए सजहले और हम अतिके हुसका क्लव आथा है और सजुकर्थ 5 जमनेशनले सप मंते सफरते जदेम तो यह सारे एक्जांपल्स के एंजाइम्स जो इंवर्ड होता है अब हम लोग डिस्कूस करते हैं क्यूश्ट पर्स्ट क्यूश्ट इसमें सैल साइक्ल रेगुलेटरी जीन्स सीडिसी जिसको येस्ट के अंदर क्या बोला जाता हैं सीडिसी और यूमन मेंस के अंदर इसको इंडिपेंडेंट काइम्स तो सैल साइकल रेगुलेटरी जीन्स वर ओरीजिनली डिसकवर्ड वाल नर्स इंगिस्ट यूजिंग जेनेटिक अप्रोच इंवल्विं तेंप्रेचर सेंसितिव मुटेंट स्क्रीनिंग विच उप्ट फॉल्विंग वोस उस्ट तो आइडि बाइडिक मुएवगा इस वाल था इसका स्कारेक्ट आंजर और सेंस्ट ऑ पाल पायो है विच्ट इस ए इन प्रोच दियु सपैसिफिक इंडर इंट्रक्ष्ट एंट इस इंपुर्टन एंट्रक्ष्ट इंट्रक्ष्ट इस थि इस्टोडिशन पैंट्चर कोंसा मेधोड है Like Microscopic एससा कुन सा मेछा उस करेंगे । इंहुन सही करेंगे , , इसमस्टी जानी कैसे कई vet कि अजा न为ब कि दस दो जाते हैं , इसमें showed that ॉच इसरोर सबनीटίνग संद। कि आज़ के अनप विवे 1993, इसमनी जाता है , कलचाअ हो सकते हैं और सेल सपेंशान के लिए इसको युसके इपते हैं बाई युस पैशिए इउस पेपिन ऐसक पैशिपिक आटीबोडी मिशकोलिए इस एंद को प्ई गई हवी पीडाएग्यें ए उसकनगे निपंद sous तो एसी कॉन सी टेख्निक है जिसके प्रोटीन से सॉल्ट का को रिमूब नहीं किया जा सकता है तो अल्ट्रा फिलिटरेशन से हमें पता हैं किसी भी इंपुरिटी को रिमू कर सकते हैं तो यह तो होगा उसके बाद है आयन एक्चेंज प्रोमेटोग्राफी जैल फिलिटरेशन प्रोमेटोग्राफी और डायलाइसिस तो में जो स्मॉल अमांट में स्मॉल मॉलिकुलर कुछ इंपुरिटी उते हैं उसको रिमूब करने के लिए होता है तो डायलाइसिस भी जैल फिलिटरेशन प्रोमेटोग्राफी भी इसमें यूज होगी लेकिन आयन एक्चेंज प्रोमेटोग्राफी पर्टिक्लर पी आई के बेस पे उसके चार्ज के बेस्पे इसको यूज करता है तो ऑप्शन निंबर बी क्या हो जाएगा इसका करेंट आंसर नेक्ट विश प्रिटिशान नेगेटिव सेलेक्षिन अड़क्टिण और ऐग्रोग्रेश्वें दिराइवड अनोस प्रोमोटर उके पॉदिए नोपिलाइन सिंथ्प वारुडा ब्रटिपेश्वी ज़तेंग रेकिन नेगीटेव सेलेक्शन मार्कर जीन अन्डर वीज प्रोमोटर यह कि अधर हम लोग देख सकते हैं नॉन कंदीशनल का मतलब क्या होता है जो सबस्टेट के तो सबस्टेट इंडिपेंडेंटेंटेंट हो का उसको क्या बहुत है नॉन कंदीशनल expression of the negative selection marker genes in transgenic plants causes immediate or conditional cell death by interfering with normal growth and development okay it allows selection of cells which left the non-selectable marker gene based on the mode of action non-selectable markers are classified as non-conditional substrate independent and negative selection markers and conditional substrate dependent negative selection marker okay the two types में इसको divide कर सकते हैं expression of the non-conditional negative selection marker genes leads to immediate cell death after transformation it does not require any other substrate for its action non-conditional or conditional negative selection markers क्या क्या होते हैं इसके बार में हैं so option number d क्या होदेगा इसका correct answer next question is several experiments have shown leaky deregulated expression of reporter genes with does gus gene okay glufosinate genes and from plant promoter in agrobacterium cells which one of the following approaches uh would be most useful in restricting transgene expression in transformed plant cells and prevent their expression in agrobacterium इसाब किसमें यूज किया जादेगा तो use of weak promoter to express the transgene use of five prime to three prime uh utr flanking the transient weak promoter होगा लेकिन फिर भी उसका expression तो होगा थोड़ा हो उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसका transgene expression होता रहेगा एकिन अगर intron को transgene के अंदर डाल देंगी तो फिर उसका expression नहीं होगा of promoters यह कुछ genes के construct बनाया है जिसमें अलग-अलग promoter का यूज किया गया और अलग-अलग selection markers का यूज किया गया तो इसमें constructs देख सकते हैं इसमें polyflower mosaic virus का है नॉपलाइन synthese gene है और इसमें जीन है बार जीन ओके और इसमें कुछ इसकी frequency दे रहे हैं तो frequency का तो कोई फर्ग नहीं पढ़ने आला polya का okay polyadenylation in the absence of any other factor which one of the following statement is not acceptable as a logical conclusion based on the above data तो इसा कौंसा statement इसमें not acceptable होगा the use of stronger and stronger promoter for expression of selection marker genes can increase transformation frequency यह बिल्कुल सही बात है अगर strong promoter use करेंगे तो उसकी transformation frequency भी क्या जाएगी then variation in expression level between the NPT and bar gene is not influenced by NOS polya signal यह भी बिल्कुल सही बात है NOS polya signal से कोई उसमें फर्क नहीं पढ़ने वाला then production of herbicide resistance plant at high frequency can be achieved with lower expression level of the transgene तो production of herbicide resistance plant at high frequency अगर high frequency में obtain करना है तो lower expression नहीं करवाना पड़ेगा उसके क्या करवाना पड़ेगा higher expression करवाना पड़ेगा तो option number C inappropriate लग रहा है यहां पर उसके बाद use of canamycin as a selection marker appear to be more favorable for production of larger number of transient plant यह भी मिल कुछ सही बात है तो option number C क्या हो जाएगा इसका inappropriate not acceptable then next question is which one of the following is matched incorrectly तो nanopore DNA sequencing के लिए यह उसके हैं यह next generation DNA sequencing के पार्ट है उसके बाद बीटा करोटीन golden rice के लिए यह सबको पता हैं बार्ट जीन क्या होता है तो यह इस तरह से इसमें क्या होता है एक कुछ डिवाइस रहती है जिसके अदर एक unwind नवाइंड एन्वाइंड और एक प्रोटीन पोर रहीगा तो डियने के अनमाइंड यह उन्वाइंड करेंगे और यहां पर इसका एक्सप इस तरह से यह निश्ट जन्रेशन सिक्वेंसिंग का एक्जांपल है नेन पोर सेक्वेंसिंग तो ऑप्शन नमबर सी क्या ज़े गाइसा इनकरेक्ट इसमें पुछ ग्रूफ फस्ट दिये हुए है कुछ एंजाइम्स दिये हुए है और इसका कुछ रोल दिया हुआ इन इन्जाइम्स का तो अभी हम लोग देखें सबसे पहले तो नाइट्रोजनेस निशाइम्स उपको पता है नाइट्रोजन फिक्शेशन में वाग करता है थ सब्सक्राइब करता है तो फ़ोगों के टैलन सब्सक्राइब करता है तो 12 पहले हैं झीजिए उपस की इसमें पर्व तछृमिं है पांटिशन इसमें क्रमेत्र ग्राफिक टेक्निक्स रहिए और उसने इसके इल्यूजन कंडिशन क्रोमे규 मैख पांडिवादे क्राणिब्स है उसना अ मजला उसका प्रमेड पसी प्रादिटीम तब क्लमी मस्ट बी चला मेंद च्पार इसमें सोल्ड की ग्रेडियन को इंक्रीज करेंगे तो जल्बी से एल्यूशन होगा तो यह क्या हो जाएगा क्योंका 4 उसमें और सिपटेफ जी वन गुंटी इसमें इसमें क्या किया जाता है इसमें क्या क्या हो जाएगा इसमें isocratic variant को increase करेंगे तें फिना इसमें क्या करेंगे decrease the ammonia sulfate gradient तो इसमें क्या हो जाएगा फ़स्ट पार को जाएगा 3rd option no. a क्या हो जायगा गर्टो इन नेच्टीशन इस प्लांट डिफेंस रेस्पोंस प्लांट डिफेंस रेस्पोंस और और पुछ यह नाम दिये हैं तो यह काफी ज्यादा इंपोर्टन है इसी तरह की क्यूशन वापस आने की पोसिबिलीटी है इसको बिल्कुल द्यान नहीं इसको तो बिल्कुल द्यान से देखिए और इन सब के सब कर दो इसके नहीं हो प्लांट के बाहर के कर तो फर्स्ट और सब्सक्राइल उसके बार This ग्लुकें से तो और सिस्टमिक रेस्पंस के लिए सालेशिलीक एशीट त्वर प्लांट इसका परिक अंसर next question is a method in which a strong enhancer is randomly inserted in a plant genome by transformation एक strong promoter है जो randomly insert किया गया है plant genome by transformation resulting in mutant plant with dominant phenotype mutant plant with dominant phenotype in known as जो इसको क्या बहों एक्तिबेशन टेगी इस मेंदर को बला जाता है एक्टिवेशिं टेगी तो ऑप्शन नमबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा एक्टिवेशिं टेगी क्या होती है रेंडमली इंसर्टेटी डिने फ्रेग्मेंट कंटेशिंग इंजीनियर्ड फॉर पॉर पॉपी जोपी इन्हांसर एलमेंट इंट एप्लांट जीनों टो किसी ओर्गिनेजम की जनोम में इंसर्ट्शनल मूटेशिं पॉस करवाना है तो उसको क्या बलते हैं जीन ट्रेपिंग टीलिंग भी मूटेशिं में वर्क करता हैं तो ऑप्शन नमबर इससे क्या हो जाएगा ती करेक्ट हो जाएगा तेन नेक्स्ट कुशन इस तो यह बाइनर ही प्लाजमीड के अंदर उसके अंदर प्लाजमीड के अगेंस्ट भी क्या करेंगे अं उसके अंदर क्या करेंगे प्लाजमीड और वेक्टर दोनों के अगेंस्ट क्या करेंगे प्राइमर का युश करेंगे एक कॉंबिनेशन ऑफ पैसेंजर जीन स्पेसि इसके अंदर हम लोग देखा था सोडियम एजाइड का यूज किया जाता है ऑप्शन नंबर थार्ड के हो जगा प्रेक्ट पोली थैलीन क्लाइकोल क्या है फ्यूजोजनिक एजेंट है यह भी इंपोर्टेंट है इसको याद रखना अच्छे से इसके उसको क्या बहुत है इस टेखनीक के अंदर क्या करेंगे ओफ्राइम एंड इंफ्रमेशन आफ्रांस्ट इस इनलाइज तो फाइप्राइम इंप्राइम इंप्रेंड होती है क्या पता है तो यह कहां से डिराइब होते हैं कोडिंग और नॉन कोडिंग दोनों सिक्वेंस से डिराइब हो सकते हैं और अच्छान नमबर थार्ड इस परेंट आंसर नेक्ट क्यूशन इस विश्वन आप फॉलिंग टेक्निक्स इस सुटेबल फोर लाग्ज स्केल प्यूरिफिकेश से एं स्क्रो मेड करेंगे प्रमेगों अलगे करेंगे और की विश्वन आप हम्टार्ग यूर्टे में के अनदर ही उसमें चार्म स्थिशिश में लाग्य नेक्स स्थिशन है इस जाह माई तर इस स्कूला है प्लान्न त्यानल प्रंट पशन्स प्रस्वें अधे नाम्यम ह किसी ऐख और दो अजरी तो नचाइंज एडर को थे स्ट क्रोफ किस कर से लिया गया है रोडिक तो अंबूध इन ऍसकर एंगृ तो स्टिक्ष मुझन का फ्री ओसमी तो थे स्टु नचाएंगा। किसे करदी है कभी किसी कोई होती है किसकी कुछ सिर्फ के सक और बाएं होती है कि Ale B क्रफने और होता है तो आगर एक लिएशन हो जाता है तो और होती है कि इंधा हम और 157 एंदियू पर शु próxima शेंग कर छाहिए अगर रिपेटेशन हो तो उसके एक disease होती है जिसको बहते हैं अन्टिंटन disease और वो कहां पर तो ही coding sequence के अंदर होती है तो expanded tri-nucleotide sequence in coding sequence option number C क्या हो जेगा correct हो जेगा इसमें tri-nucleotide का expandation होता है और tri-nucleotide का expand होता है इसमें C-A-G इसी तरह से phrasile X syndrome भी होता है next question is vector are important in transmission of disease तो यह कुछ vectors है जो transmit करते हैं यह वाली disease को ओके तो mosquito mosquito यहां पर transmit करता है वेस्ट नाइज फीवर को तो फोर्ट का क्या हो देगा एक फोर्ट का एक दो में आ रहा है उसके बाद है लूज और टिक्स और माइट्स ओके तो हमें पता है लाइम डीजिस के लिए क्या होता है लाइम डीजिस के लिए यहां पर तो टिक्स का हो जाएगा सी बैन माइट माइट करते हैं स्क्रब टाइफर्स और फोर्ट का हो जाएगा लूज नौर कन लाइगा लूज उल्ला जाएगा यह क्या करते हैं अपिडिमी का ताइफर्स यह जाए गजाए पर्फेस्ट का घ्रीजिस का चुछ आप्डर रूज पर्फिट्स और उप्शन नंबर फस्ट कर गड़ेगा नेक्स्ट एप्शन इस में यह श्य बीछेए which also contain the Jika virus, Dengue virus and Yellow Fever virus. West Nile virus is primarily transmitted by mosquitoes, mostly species, कौन सी है? कुलेट्स, okay? And scrub typhus, also known as bush typhus, is a disease caused by bacteria called Orangia shushu shushuka mushi, okay? Scrub typhus is spread to people through bites of infected chiggers. Chiggers क्या होता है? एक लार्वर माइट है, okay? तो माइट से ये spread होता है, scrub typhus. The most common symptoms of scrub typhus include fever, headache, body achilles, और sometimes rashes, okay? Then epidemic typhus में, also called is loose born typhus. इसको नाम है इसका क्या है? loose born typhus. Is an uncommon disease caused by a bacteria called ricasia prosa की epidemic typhus is spread to people through contact with infected body lines, okay? So option इसका answer होजएगा. Then next है, transgenic crop occupied the largest cultivated area in the world are tolerated to. इसके लिए होदी, herbicide resistance crop सब से ज़्यादा है, transgenic crop. Option number first correct होजएगा. Which one of the following technique is used to detect SNP? SNP को detect करने के ये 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 ज़्यादा है, SSCP, okay? Single Standard Confirmation Polymorphism. Option number first, क्या ओढ़ेगा इसका correct? The next question is, Which one of the following statements about BT cotton cultivation in India is not true? So not true पूछा है, इसमें, Farmers cultivated BT cotton are benefited from higher return, ये भी ये correct है. उसके बाद Pesticide consumption on cotton is significantly reduced, ये भी बिल्कुल करेक्टा है. India became an exporter of cotton, एक्सपोर्ट करता है, ये भी correct है. उसके बाद the cotton cultivation in India is shrink from ball bomb menace, इसका मतलब ये नहीं कि वो ball bomb से बिल्कुली इसका खट गया है. तो ये wrong होजे का रॉंग स्टेट्मेंट, option number 4 is the wrong statement. Okay? Next question is, the latest version of golden rice contains the following transgenes. तो latest version पूछा है, इसके अंदर golden rice 2 के बारे बूचा. पहले जो produce किया गया थे, बूप क्या थे? golden rice 1 जिसके अंदर vitamin A की deficiency को दूद किया गया था, transgenes डाल के उसके अंदर 3 genes पर insertion किया गया था. लेकिन जो latest version है golden rice का उसको बोला जाता golden rice 2 और उसके अंदर 2 genes इंसर्ट किया जाते हैं, one from males and one from alveglia. Okay? So option number, ये कहा है, to construct golden rice 2, the phytoinsynthetase genes PSY from males, and the carotene desaturated gene CRTL from arvenia ureidogora were inserted into rice. Option number 3 का हुझे है इसका correct answer. इसमें लेटेस्ट वर्जन पुछे है, इसलिए सिर्फ 2 genes आ रहे हैं, अगर इसका पुराना माला वर्जन पूछते है golden rice 1 पूछते है, तो उसके अंदर किने genes होते हैं, 3 genes होते हैं. Next question is, which one of the following studies is not needed for the biosafety assessment of GM growth? इसके अंदर human and animal safety studies ये की चाती है, gene flow analysis भी किया जाता है, soil microflora, natural enemies of the pest, ये भी यूज किया जाता है, लेकिन micronutrient uptake by PI, ये यहां पे इसका कोई use नीज होता है, कोई नीज नीज होता है, The main purpose of GM food safety assessment is to identify new or altered hazards associated with the food as a result of genetic modification. If a new or altered hazard, nutritional or other food safety concern is identified, further investigation is undertaken to determine its relevance to human health. तो ये किया जाता है, food safety assessment के लिए, ये सारे questions थे टेक्निक से related और कुछ GMO और marker से related. So I hope you like this video, thank you so much for watching, अगर आपको वीडियो पसंद आता है, तो लाइक जरू करें और अपने फ्रेंड के साथ शेर करें, sharing is caring, so सबके साथ share करें, ताकि सबको benefit मिरे सके, और अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो subscribe जरू करें, so thank you.